दोस्तों आप देख रहे हैं बाबा दर्शन निउस अभी मैं सासा राम नगर निगम के कारजाले के सामने खड़ा हूँ और सबसे बड़ी चीज है कि हर रोज इस तरीके की समस्या लगी रहती है अभी लंबी कतार लगी हुई है मुरादाबाद जो जाम की समस्या है वो कईयक वर्षों से है और लगता है कि बिहार सरकार ने इस पर संग्यान भी लिया था जिसमें दावत का एक जगा है और दूसर सरकार ने पास भी किया था कि यहाँ पर बाइपास बनाना है लेकिन मुरादाबाद एक इसी जगह है जो मुरादाबाद में अगर जाम लगता है तो वो करहगर के छेत्र तक चलई आती है वो जाम की समस्या और जाम समस्या के सासा तकिया सासा राम अभी हम सासा राम के शहर में ही है और यहां की सिती को देख लिजे अभी 10 बच के 12 मिनट हो रहा है रातरी के और किस तरीके से ये सारी परिशानिया है हम ट्रक के लोगों से भी जानना चाहेंगे कि आखिर ये कब से खड़े हुए है और ये समस्या हमेशा रहती है क्या कहेंगे बताइए कब से जाम में फशे हुए है व 1.5 गंठा हो गया बिया जी कहां से आ पा रहे है मैं तो यहां से आ रहा हूँ नभी नगर शे इनका कहना है कि हमेशा जाम की समस्या रहती है और जाम में हम लोग फसे रहते हैं और सबसे बड़ी चीज है कि सरकार जो है अन्भिग है इन सम्मामलों से सरकार को चाहिए कि त्वरित करवाई करके मुरादाबाद में मसले का हल करें मुरादाबाद की जाम की समस्या हमेशा है पीछे बहुत सारी गाड़िया है और मुरादाबाद से भी उधर बहुत सारी गाड़िया है चिंता का बात ये है कि ये गाड़ियों को जहां समय पर जाना चाहिए वहां समय पर ये गाड़ी नहीं जा रही है अभी ड्राइवर है कितने बई से आप खड़े है शर अभी आ एक घंटे से जाब में फशे हुए है शारे लोग कहा जाना है जाना है सर गांजीपूर गांजीपूर इनको जाना है और सारी समस्याओं को देखते हुए यहाँ जो नगर निगम के लोग है वो नगर निगम के लोग भी जो है मतलब सबसे बड़ी चीज़ है कि वह लोग भी जो है नगर निगम के लोग भी जो है उधासी हं देखने को मिलती neglect है अभी देखिए यह bus खड़ी हुए और यह गारी है और बारी लगन भी है चारों तरफ लगन है और ट्रक है यहाँ जाम की समस्या जो है बहुत लगी हुई है और यहाँ पर कुछ लोग है कब से खड़े हुए आप अब पूरी जाम की समस्या है आप भी उसी में है हाँ ट्रेन पकड़ना है तो जाना है पटना जाना है वसी जाम हुए है तो मतलब है इतने कब तक छुटता है तो आगे बढ़ेंगे जाने के काम करेंगे सारे लोग जो है परिशान हाल हैं बच्चे है छोटे छोटे महिलाए हैं चारों तरफ जो है जाम की समस्या है और यहां की जो विधी वैवस्था है बिलकुल कभी सुधरने वाली नहीं है चुके यहां की हालत जो है हमेशा हमेशा मुरादाबाद की समस्या जो है हमेशा रहत ही है कैमरा में कामरान कुरेशी के साथ मैं इनाम उल्ला खान